हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं पंकज अग्रहरी आप लोगों का इस Agra Hari Academy पर स्वागत करता हूं। चलिए आज हम लोग सीखने वाले हैं शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है। चलिए हम लोग लिखते हैं शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है। शीर्षाभिमुख कोण, जिसे हम इंग्लिश में वर्टिकली अपोजिट एंगल कहते हैं। कौन सा एंगल कहते हैं? Vertically opposite angle. आप सपोज करिए हमारे पास ए बी कोई रेखा है, ए रेखा हो गई कौन सी? ए बी। इस रेखा ए बी को कोई दूसरी रेखा सी डी इस तरह से काट रही है। यहां पर ए डी का अगर अपोजिट एंगल की बात करें तो है सी बी। इसको हमने माना थीटा वन, इसको हमने माना थीटा टू, और जो बी डी का अपोजिट एंगल है, बी डी के एंगल को हमने थीटा माना। बी डी का अपोजिट एंगल ए सी के बीच में बन रहा है जिसको हमने थीटा फोर माना। यहां पर कोण थीटा वन हमेशा बराबर होता है कोण थीटा टू के, और कोण थीटा थ्री हमेशा बराबर होता है कोण थीटा फोर के। चलिए हम इसके एक दो एग्जाम्पल को लेते हैं। आप सपोज करिए कि अगर कोई हमारे पास इस तरह से आकृति बनी हुई है, हमारे पास कोई भी इस तरह से आकृति बनी हुई है, हमने इसको ए लिया, इसको हमने बी माना, इसको हमने सी ले लिया, इसके सेंटर को ए डी हो गया, इसको हमने ई ले लिया, ठीक है। अब अगर ए एंगल, अगर ए एंगल यक्स है और ए वाला एंगल वाई है, इस एंगल को हमने जेड ले लिया और इस एंगल को हमने पी ले लिया, ठीक है। तब यहां से क्या होगा कि angle C is equal to angle Y, angle Z always will be equal to angle P.
क्योंकि कोण सी कोण वाई का अपोजिट एंगल है। क्या है? कोण सी कोण वाई का अपोजिट एंगल है, कोण जेड कोण पी का अपोजिट एंगल है। चलिए हम एक एग्जांपल और लेते हैं। हमने लिया जैसे कि हमारे पास ये कोई ट्रायंगल है, हमारे पास क्या है, ये कोई ट्रायंगल है। हमें पता है कि जो त्रिभुज होता है, त्रिभुज के तीनों कोणों का मान 60 अंश होता है। हम ओरली आप लोगों को समझाने के लिए एक ट्रायंगल मान ले रहे हैं, केवल समझाने के उद्देश्य से है। ए बी सी, हमने इसको डी लिया, हमने इसको ई लिया, और अब हमने माना ए हमारा कोण कितना डिग्री है, 60 है। ए हमारा 60 डिग्री हो रहा है, इसको हमने मान लिया 50 डिग्री, यानी कि हमारे पास कितना हो गया 110। अब ए फिर 70 डिग्री इसको होना पड़ेगा। ठीक गाइस, अब ये 70 डिग्री हो रहा है तो ए भी 70 डिग्री होगा, ए भी 70 डिग्री हो। और हम जानते हैं जैसे कि हमारे पास अगर कोई लाइन इस तरह से होती है, तो इस लाइन पर जो कोण बनता है वो कितने डिग्री का बनता है, 180 डिग्री का। अब यहां से आप लोग देखिए हमारे पास ए लाइन है और इस लाइन पर कितने डिग्री का कोण बन रहा है अभी, 70 डिग्री का। तो सब 70 डिग्री का कोण इस पर बन रहा है, तो अभी कितने डिग्री का कोण बाकी है, 110 डिग्री का। ए हो जाएगा 110 डिग्री, और जब ए 110 डिग्री हो जाएगा तो ए भी कितना हो जाएगा, 110 डिग्री। समझ गए गाइस, ए कितना हो जाएगा, 110 डिग्री। या अब हमने यहाँ पे कौन सा थ्योरम लगाया, किस रूल के अकॉर्डिंग हमने इसको किया, वर्टिकली अपोजिट एंगल के थ्रू, वर्टिकली अपोजिट एंगल के माध्यम से, अपोजिट एंगल। तो यहां से हमें क्या मिला, जो कोण किसके किसके बीच में बन रहा है, जो कोण सी और डी के बीच में बन रहा है, नहीं गलत हो जाएगा, जो कोण बी और डी लाइन के बीच में बन रहा है वो कितना डिग्री है, 110 डिग्री। और जो कोण ए और ई के बीच में बन रहा है वो कितना है, 110 डिग्री। यहां से हम ये कह सकते हैं angle B C D is equal to angle A C B. और दूसरे साइड हम ये कह सकते हैं angle E, angle E C डी बराबर होगा एंगल ए सी बी के। मैं ये समझता हूं आप लोगों की समझ में आ गया होगा। चलिए हम एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं। हमने लिया ए हमारे पास कोई इस तरह से दूसरी आकृति है, ठीक है। हमने क्या लिया, हमारे पास कोई दूसरी आकृति है, हमने इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया इस तरह से ताकि चीज़ें हमारे बेहतर समझ में आए। हम जानते हैं जो हमारे पास ट्रायंगल होता है, ट्रायंगल के तीनों कोणों का मान 180 डिग्री होता है। हमने इसको 50 डिग्री मान लिया, हमने इसको 50 डिग्री माना, एक केवल समझने के उद्देश्य से है। तो 50 50 100 यानी कि ये हो गया कितने डिग्री का, 80 डिग्री का। अब ये जो 80 डिग्री का हो गया तो ये कितना हो जाएगा, ये भी 80 डिग्री का हो जाएगा। अब यहां से इस वाली लाइन पर, इस वाली लाइन पर कोण कितना डिग्री बनना चाहिए, 180 डिग्री, लेकिन बन कितना रहा है, 80 डिग्री, यानी कि यहां पर कोण कितना बनेगा, 100 डिग्री का। अब ये लाइन थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है, इसको हम सीधा कर देते हैं ताकि चीजें आप लोगों को बेहतर समझ में आए। चलिए अब ये 100 डिग्री का है, इसका अपोजिट एंगल क्या होगा, ए होगा, ठीक है। यहाँ पे 80 डिग्री का कोण बना क्योंकि इसका अपोजिट ए है, यहाँ पे 100 डिग्री का कोण बनेगा। कितना डिग्री का बनेगा, 100 डिग्री का। अब हम इसको कोई नाम दे देते हैं, हमने इस ट्रायंगल को नाम दिया बी, इसको हमने माना सी, सेंटर को हमने सी माना, इसको हमने डी लिया, इसको हमने ई लिया। अब वर्टिकली अपोजिट एंगल से हमारे पास क्या होगा, कोण, कौन कौन से कोण बराबर हो गए, कोण ई सी डी बराबर होगा कोण ए सी बी के। अब बराबर कितना है, 80 डिग्री के। ये चीज आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। चलिए हम दूसरे साइड देखते हैं, डी सी बी बराबर होगा कोण डी सी सी बी बराबर होगा कोण किसके बराबर होगा, ए सी ई के, ए सी ई के बराबर होगा कितना डिग्री, 100 डिग्री।
Thank you guys, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।